डीवन, वेलकम बैक तो माई यूटीब चैनल, आज हम करेंगे ट्येस ग्रेवाल क्लास 12 की अकाउंट एंची का चेप्रे 2 जिसका नाम है नेजर एंड वेलिएशन अफ गुडविल का शलूशन नम्बर 7 Q7 में हमें बता रखा है, Q7 में हमें बता रखा है, तरंग परचेस जोती बिजनस विद एफेक्ट फॉर्स अप्राइल 2023, प्रोफिट शोन बै जोती बिजनस फॉर लास्ट थ्री फिनेंशल यर एंडि 31 मार्श पर रूपीज 2021 रूपीज 1 लग, इंक्लूदिंग अबनॉर्म अबनॉर्मल लोस ऑफ 25,000 और 2023 में आपको 1,12,500 का क्या दे रखा है, प्रोफिट दे रखा है, इसमें में मेंशन है, इसको आपको इंक्लूद करके, प्रोफिट को कैल्कूलेट करना है, तो प्रोफिट जो 2021 का होगा यह अबनॉर्मल गेन है, जिसको आपको माइनस करना है, तो यह 87,500 आएगा, 2022 का profit में आपको क्या करना है 25,000 जो कि abnormal lows है 1,50,000 हो जाएगा इसको आपको plus करना है तो abnormal gain को आपको minus करना है abnormal loss को आपको plus करना है और जो profit आपको यह given है यहाँ पर 12,500 का इसमें जो 12,000 का insurance premium था firm property का now to be insured mention है तो यहाँ पर 20 को क्या करना है माइनस करना है क्योंकि insurance premium को यहाँ आपको क्या करना है माइनस करना है यह माइनस करके वन लैक रुपीज आएगा अब यह आपको average profit calculate करना है तो तीनों profit job के हैं यह 87,500 वन लैक 50,000 और वन लैक इनको plus करके 3 से divide कर दीजिएगा यह आपके पास यह आपको क्या करना है इसके बाद आपको क्या करना है इसके बाद आपको goodwill calculate करना है average profit multiply कर देना है आपको 2 years of purchase तो average profit है 11,000 लैक 12,500 का यह आपके पास average profit जो आएगा 1,12,500 का आएगा जिसमें question में mention क्या है question mention है 2 year purchase तो इसको आपको 2 से multiply करना है तो 2,25,000 आएगा तो यह हमें इस question में करना था आज के लिए इतना ही I hope you like this video if you like this video please do subscribe this channel thanks for watching